नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अभियंत, स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel farming india में। दोस्तों, आज की वीडियो सभी पशुपालकों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। और यदि आप हमारे चैनल पर नए आए हों तो चैनल को सब्सक्राइब करें। हम अपने चैनल पर खेती किसानी और पशुपालन की और अधिक वीडियो लाते रहते हैं। वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। दोस्तों, हम देखते हैं कि हमारे फार्म पर जो हमारे पशु होते हैं उन्हें जूं चिचड़ अठई किलनी लग जाते हैं और हम इनकी दवाई कर दे हैं और साबुन से नहलाते हैं, लेकिन कुछ दिनों बाद तो इनसे आराम मिलता है, लेकिन फिर से यह हमारे पशुओं को लगना चालू हो जाते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको इन जूं चिचड़ अठई किलनी से अपने पशुओं को बचाने का parmanent इलाज बताएंगे। दोस्तों, सबसे पहले हम आपको बता दें कि यह हमारे पशुओं को गर्दन, कान तथा जो उनकी कोमल त्वचा होती है उनमें अधिकतर लगते हैं और यह हमारे पशुओं का खून चूसते हैं, जिससे वह दुबले और कमज़ोर हो जाते हैं और हमें सही दुग्ध उत्पादन नहीं दे पाते हैं। दोस्तों, यह किल्ली चीचड़ हमारे फार्म के फर्श की दरारों पर और साइड में कोनों में रहते हैं और यह लगभग एक बार में तीन हज़ार से लेके बीस हज़ार तक अंडे देते हैं। और यदि हम अपने पशु पर कोई भी देसी नुस्खा अप्लाई करते हैं या साबुन से नहलाते हैं तो उनसे वह चीचड़ तो मर जाते हैं, लेकिन जो उनके बच्चे बनते हैं वो फिर से हमारे पशुओं को लगने लगते हैं। इसलिए हमें इनका parmanent कोर्स करना है, जिससे इनके बच्चे भी मर जाएं और चीचड़ भी मर जाएं। दोस्तों, यदि आप यह एक बार कर लें तो इससे आपके फार्म पर कई सालों तक जूं चिचड़ की समस्या नहीं आएगी तथा आपके पशु स्वस्थ बने रहेंगे। दोस्तों, इन जूं चिचड़ अठई किलनी से parmanent निजात पाने के लिए हमें अपने पशुओं को बाज़ार में extick दवा आती है, उसे अपने पशुओं को लगानी है और हफ्ते में एक बार फर्श पर और पूरे फार्म में छिड़काव करना है। दोस्तों, यह आपको पाँच हफ्ते तक छिड़काव करना है, हफ्ते में एक दिन। इससे जो उसके अंडे बनते हैं उनसे जो बच्चे निकलते हैं वह भी मर जाएंगे और इससे आपके फार्म पे जूं चिचड़ अठई किलनी की समस्या पूरी तरह से ख़त्म हो जाएगी। दोस्तों, आपको extick दवा की 10 एम एल मात्रा को पाँच लीटर पानी में मिला के और किसी कपड़े से अपने पशुओं को लगाना है और छिड़काव करने के लिए उसी दवा की 20 एम एल मात्रा को 10 लीटर पानी में मिला के और फर्श पर अच्छी तरह से छिड़काव करना है, ताकि जो चीचड़ अंडे देते हैं फर्श पर और उनसे जो बच्चे निकलते हैं वह ख़त्म हो जाएं। और दोस्तों, आपको एक सुझाव देना चाहता हूँ, कोई भी दवा यूज करें तो उसके पहले दिशा निर्देश पढ़ लें और आपको पशु चिकित्सक से अपने पशु को जूं चिचड़ अठई किलनी का टीका लगवाना है। और यदि आपके पशु को बच्चा देने के तीन महीने समय रह गया हो या इससे कम, तो उन पशुओं को टीका ना लगवाएं। दोस्तों, हम अपनी अगली वीडियो में जूं चिचड़ अठई किलनी से बचने के देसी नुस्खे भी बताएंगे। दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।